नमस्कार, मैं doctor Amit Kumar, senior consultant medical oncology, Medanta hospital Patna. आज आपसे Bladder Cancer के बारे में बात करने आया हूँ। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर कोई पेशेंट हेमेच्यूरिया अर्थात पेशाब के रास्ते से ब्लीडिंग होना या बाकी पेशाब के सिम्टम्स जैसे जल्दी पेशाब होना, रुक रुक के पेशाब होना या नीचे पेट के नीचे भाग में दर्द होना, इस तरह के सिम्टम के साथ प्रेजेंट करते हैं। तो इनकी डायग्नोसिस जो होती है वो इनिशियली यूरिन की साइटोलॉजी से की जाती है और बायोप्सी करने की ज़रूरत होती है या फिर जिसे TURBT कहते हैं, ये पेशाब के रास्ते से की जाने वाली बायोप्सी होती है। अगर इस बायोप्सी में ट्यूमर जो है इसके मसल लेयर को इन्वेसिव इन्वेड करता है तो इसे मसल इन्वेसिव Bladder Cancer कहते हैं। मसल इन्वेसिव Bladder Cancer में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है वो कि chemotherapy हमें पहले देना होता है, उसके बाद इसमें सर्जरी का रोल होता है। तो इसमें जो chemotherapy दी जाती है वो तीन से चार cycle gemcitabine cisplatin chemotherapy patient को दिया जाता है, जो तीन महीने के आसपास चलता है। और इसके बाद फिर से पेशेंट का रिस्पॉन्स इवैल्यूएशन सीटी स्कैन द्वारा किया जाता है। अगर डिजीज़ लोकलाइज्ड होती है तो उस कंडीशन में उसकी सर्जरी करने की ज़रूरत होती है। इसके अलावा अगर हम इस chemotherapy के कुछ side effects भी होते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो किडनी पे कुछ असर पड़ सकता है या सुनने में कोई दिक्कत आ सकती है, हाथ पैरों में झिनझिनाहट हो सकती है, बट सही समय पे इसके सही तरीके से ध्यान रखने से इसे बिल्कुल ठीक किया जा सकता है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर सही समय पे इसका इलाज किया जाए तो Bladder Cancer की सर्जरी के बाद जो एवरेज सर्वाइवल है वो लगभग नॉर्मल की तरह हो सकता है। For more information on bladder cancer you can subscribe और watch bladdercancerindia dot O R G.